ऐसे जैसा कि आप लोगों को बता दूब कि कल का वीडियो हमने नौलेजफुल और वेक्सीन की जानकारी दिये थे तो वीडियो कई भाईों ने वीडियो देखे नहीं जिस से की ब्यूज भी कमा है और आप लोगों को बता दूँ इसके लाबा नॉलेज के लिए था वीडियो यदि आप एक बार देखोगे तो उसमें आपको जानकारी भी मिल सकेगी और आई बटन में भी वो वीडियो हम अपलोड फिर से कर देंगे देखना चाहो तो आप वीडियो के एंडिंग में भी वीडियो देख सकोगे उसका लिंक छोड़ देंगे इसके लावा आपको बता जूँ कि ये कड़कनाथ के बच्चे हैं दो दो मेने के हैं अच्छा बड़ा साइज है जो भाई लेना चाहता है तो अच्छे से मिल जाएगा और जहां भी है वहाँ डिलिबरी हो जाएगा रेलवे स्टेशनों के माध्य हमसे आल इंडिया में सप्लाई हो जाएगा जो भाई लेना चाहते हैं हमसे संपर्ख कर सकते हैं हमारे पास उसके डेवल्ड चिक्स मिलते हैं और देड़ से दो मेने का चूजा मिलता है तो जो भाई लेना चाहते हैं हमसे जल से जल संपर्ख करें आल इंडिया में रेलवे स्टेशनों में डिलिवी हो रही है और जो भाई यदि बिजनिस करके पेशा कमाना चाहते हैं तो उनको फार्मिंग माल भी मिल जाएगा देशी कड़कनात असील गिनिफाउल टर्की और फैंसी में सिल्की वेंटम या बतक के बच्चे वाइट प्लाई बतर जानकारी मिलते रहेगी और आपको देखने को भी मिलता रहेगा हमारे पास क्या-क्याँ चीज़ रहती है इसके लाब हाँ तर्की का बच्चा मिलता है यसा बच्चा मिलते है जो भांशिरी हमसे लेना चाहते हैं यह तो मिलकुल हम टांस्पोर्टिंग सभी जगे करवा दीने और रेलवे स्टेशन से सभी जगे भिजबा भी देंगे और आप लोगों को बता दू कि जो भाई हमारा वीडियो देख रहे हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चेनल सब्सक्राइब नहीं करें तो जरूर कर ले इससे कि हमारे जनकरी जो अपलोड हम करते हैं जो वीडियो आप लोगों को दिखाते हैं और जो वीडियो में बर्ड दिखाते हैं एदि आप इंट्रेस्ट है आप लोगों को और आप पसंद करते हैं जानवरों को तो बिलकुल अपने फार माउस में या सोंक से घर में पालने के ल अजय को हाइंगे इन्हेर सबीज़ पेखे लाने में मदद करेंगे हुआ कम से कमदामों में आप लोगों के बनाई में यह पैसे का जो ओर और जो भी है तो जो भाई यदि लेना चाहते हैं कौन सा साइज का कित्ता बड़ा है तो सबका साइज और वेट और सबकी प्राइज भी अलग-अलग होती है इसलिए रेट और सबकी लिए परसनल में कॉल कर लिया वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए चेनल सब्सक्राइब नहीं करें तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाके नोटिफिकेशन ओन रखें जिससे कि हम मिलते रहेंगे फिर